Hello students, good morning to all. तो चलिए स्टार्ट करते हैं Complex Numbers की नेक्स्ट वीडियो, जिसमें हम सीखेंगे किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को Argand Plane पे कैसे प्लॉट करते हैं और उसको Polar Representation में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो चलिए पहले हम Argand Plane बनाते हैं जहाँ पे। तो इसमें क्या होता है, एक होता है रियल एक्सिस, एक इमेजिनरी एक्सिस। तो जो कार्टेशियन प्लेन होती थी उसमें जो एक्स एक्सिस होता था, कौन सा वाला होता था, ये वाला होगा एक्स एक्सिस और ये वाला होता था वाई एक्सिस। तो सिमिलरली जो Argand Plane होती है उसमें जो एक्स एक्सिस होता है उसको बोलते हैं रियल एक्सिस, एंड जो वाई एक्सिस होता है उसको बोलते हैं इमेजिनरी एक्सिस। तो अब हमारे पास मान लीजिए कोई भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है z is equal to two plus four iota, कोई भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है टू प्लस फोर आइटा, इसको हमने Argand Plane पे प्लॉट करना है तो कैसे प्लॉट होगा, बिल्कुल इजी है। देखो इसका रियल पार्ट फाइंड करो पहले, कितना है रियल पार्ट ऑफ z कितना है, तो मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में रियल पार्ट ऑफ z कितना होगा, जिसके साथ आइटा नहीं है वो रियल पार्ट होता है, यानी कि ये वाला। अगर इसको कंपेयर करें ए प्लस आइटा बी से तो ए कितना होगा टू, तो रियल पार्ट कितना हो गया टू। सिमिलरली इमेजिनरी पार्ट कितना हो गया जो आइटा के साथ होता है, imaginary part of z is equal to कितना हो गया फोर। तो यहाँ पे क्या होगा, ये भी पॉजिटिव है ये भी पॉजिटिव है, तो इधर क्या होता है रियल एक्सिस पे रियल पार्ट पॉजिटिव, तो ये वाले हो गए पॉजिटिव वन टू थ्री फोर फाइव पॉजिटिव, और इमेजिनरी एक्सिस इधर पॉजिटिव वन टू थ्री फोर पॉजिटिव, इधर नेगेटिव और यहाँ पे भी नेगेटिव। तो हमारे पास तो पॉजिटिव है दोनों टू प्लस फोर आइटा, तो रियल पार्ट कितना है टू, इमेजिनरी फोर, तो यहाँ पे क्या होगा वन टू और ऊपर की तरफ जाएंगे वन टू थ्री फोर, तो पॉइंट कौन सा हो गया हमारे पास, ये वाला पॉइंट हो गया टू कॉमा फोर, या फिर इसको लिख सकते हैं टू प्लस फोर आइटा। तो ऐसे कॉम्प्लेक्स नंबर को हमने क्या कर दिया, Argand Plane पे प्लॉट कर दिया। बिल्कुल इजी था, कोई भी डाउट नहीं है इसमें। तो चलिए मान लीजिए कोई और एक एग्जांपल देखते हैं हम, और पेन से कर लेते हैं। z is equal to minus two minus three iota, ठीक है, ये हमने एग्जांपल ली है माइनस टू माइनस थ्री आइटा। इसको कैसे प्लॉट करेंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रियल पार्ट ऑफ z कितना हो जाएगा, Real part of z minus two and imaginary part of z कितना हो जाएगा? माइनस थ्री। तो इसको कैसे प्लॉट करेंगे इस Argand Plane पे? माइनस टू कहाँ पे आ जाएगा? माइनस वन, माइनस टू, ये वाला हो जाएगा। और माइनस थ्री कहाँ पे होगा? Minus one, minus two, minus three, ये वाला हो गया माइनस थ्री। तो पॉइंट कौन सा हो जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट माइनस टू माइनस थ्री। तो ये वाला पॉइंट किस कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट करता है? माइनस टू माइनस थ्री एटा। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा कि Argand Plane क्या होती है और इस पे कॉम्प्लेक्स नंबर कैसे प्लॉट करते हैं। सेम एज जैसे हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे करते थे किसी भी नंबर को, जैसे टू थ्री टेंथ में सीखा था हमने, तो उसको प्लॉट करते थे, उसको बोलते थे हम कार्टेशियन प्लेन। इस प्लेन को बोलते थे कार्टेशियन प्लेन, जिसमें रियल नंबर्स प्लॉट किए जाते थे। और जब जिस प्लेन पे कॉम्प्लेक्स नंबर प्लॉट किए जाते हैं उसको क्या बोलते हैं? Argand Plane. आपको समझ आ गया होगा। अगर नहीं समझ आया कुछ भी तो कमेंट, कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हो। तो नेक्स्ट है हमारे पास Polar Representation. किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को Polar Representation में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास Polar Representation. मान लीजिए कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर है z is equal to two plus three iota, कुछ भी। तो देखो ये हमारा रियल एक्सिस था, ये इमेजिनरी एक्सिस था। टू प्लस थ्री एटा कहाँ पे हो जाएगा, जल्दी से यहाँ पे प्लॉट कर लेते हैं। टू थ्री पॉइंट हो गया, ये वाला पॉइंट हो गया टू प्लस थ्री एटा। इस कॉम्प्लेक्स नंबर को आर थीटा की फॉर्म में लिखना, उसको बोलते हैं हम Polar Representation. और यहाँ पे आर और थीटा है क्या, इस पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस, ओरिजिन क्या होता है जीरो जीरो, इसको ओ से डिनोट करते हैं। इस पॉइंट का ओरिजिन से जितना डिस्टेंस आएगा उसको बोलते हैं आर। एंड जो ये लाइन रियल एक्सिस के साथ एंगल बनाएगी वो एंगल क्या होता है, थीटा।
ये एंगल होगा थीटा और ये डिस्टेंस को बोलते हैं आर। ये डिस्टेंस क्या होता है बेसिकली, जो इस कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस होगा वही ये डिस्टेंस होगा। मॉडुलस मैंने पिछली वीडियो को, पिछली वीडियो में आपको बताया था कि क्या होता है। ये डिस्टेंस होता है कॉम्प्लेक्स नंबर का ओरिजिन के साथ। तो मॉडुलस का ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या हो गया, distance of any complex number from the origin. ठीक है बेटा। और ये फाइंड कैसे होता है, आर, आर की वैल्यू क्या होती है, X square plus Y square का स्क्वायर रूट। इसको आपने याद नहीं करना है, बिल्कुल इजी मेथड के साथ मैं आपको समझाऊंगा कि ये कैसे बना है। और थीटा की वैल्यू फाइंड करने के लिए वो भी मैं आपको बता रहा हूँ आगे कि कैसे फाइंड करना होता है। तो चलिए देखो यहाँ पे क्या होगा, z को हम लिखते हैं, z जो हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर है, r और थीटा फाइंड करके उसके बाद Polar Representation में कैसे लिखते हैं, r cos theta plus iota sine theta. इस फॉर्म में हम z को लिखते हैं। तो देखो यहाँ से क्या फाइंड आउट होके निकला है हमारे पास कि x की वैल्यू कितनी होगी, अगर z को हम लिखेंगे x प्लस आइटा y, तो x की वैल्यू कितनी होगी r cos theta, x की वैल्यू कितनी होगी r cos theta and y की वैल्यू कितनी होगी r sin theta. देखो इसको इसके साथ कंपेयर करके देखो, ठीक है। तो ये i कहाँ से, x is equal to r cos theta and y is equal to r sin theta, ये भी मैं आपको बताऊंगा कैसे आई है। तो देखो x क्या होता है, real axis, real part of z होता है x। तो देखो यहाँ पे मान लो अगर ये लेंथ कितनी होगी y या x, ये लेंथ होगी y, क्योंकि यहाँ पे क्या है y, और ये लेंथ कितनी होगी x, जो रियल लाइन पे है, रियल एक्सिस पे है, ये लेंथ होगी x और ये होगी y, यहाँ से लेकर यहाँ तक। देखो x कितना है 2, ये डिस्टेंस कितना है 2, तो ये हो गया x, y कितना है 3, ये डिस्टेंस कितना होगा 3, तो ये है y। तो यहाँ पे ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गई है, जहाँ पे ये एंगल 90 डिग्री का है। तो यहाँ पे देखो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज कितना होगा, परपेंडिकुलर क्या आ गया y, इसको अलग पेन से लिखते हैं, ग्रीन पेन के साथ। Y upon r is equal to perpendicular upon hypotenuse कितना होता है? Sine theta. And base upon hypotenuse कितना होता है? X upon r is equal to cos theta. तो यहाँ से क्या आ जाएगा? Y is equal to r sine theta और यहाँ से क्या आ जाएगा? X is equal to r cos theta. तो ऐसे ये बना है, x is equal to r cos theta and y is equal to r sine theta. ठीक है, अब यहाँ से r की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे? इस दोनों इक्वेशंस को स्क्वेयरिंग एंड एडिंग कर दो, squaring and adding equations 1 and 2, we get, तो क्या बन जाएगा? लेफ्ट साइड पे x square plus y square और राइट साइड पे क्या बन जाएगा? R square cos square theta plus r square sine square theta. इसमें क्या कॉमन आ गया? आर स्क्वायर कॉमन आ गया और अंदर क्या बच गया? Cos square theta plus sine square theta. इसकी वैल्यू आपको पता है, cos square plus sine square कितना होता है? वन। तो क्या बच गया? Only are square. तो इधर क्या था? X square plus y square is equal to r square बच गया। तो आर की वैल्यू, आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी? X square plus y square. तो मैंने आपको क्या बताया था, आर की वैल्यू कितनी होगी? स्क्वायर रूट में x square plus y square. तो देखो आपको कुछ भी याद नहीं करना पड़ रहा है, आपको विद प्रूफ मैंने आपको बताया कि आर कैसे फाइंड आउट होता है और आर क्या है, मॉडुलस ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर। ज्योमेट्रिकली इसका क्या मीनिंग होता है? Distance from that complex number from origin. तो ऐसे हम आर फाइंड करते हैं और आगे हम थीटा फाइंड करेंगे, फिर इन दोनों की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे तो क्या बन जाएगा हमारे पास? Polar Representation में हमने कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट कर दिया। इसको मैं आपको एक एग्जांपल के ज़रिए से समझाता हूँ, आपको बिल्कुल अच्छे समझ आएगा। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। Polar Representation में कोई भी एक कोई कॉम्प्लेक्स नंबर ले लेते हैं। मान लीजिए z is equal to one plus root three iota. ठीक है जी, ये हमने एक कॉम्प्लेक्स नंबर ले लिया one plus root three iota. ध्यान से समझिएगा, सारे क्वेश्चन ऐसे ही होंगे। इसको हमने Polar Representation में लिखना है, यानी कि इस फॉर्म में लिखना है z is equal to.
R cos theta plus iota sine theta या फिर आइटा आर साइन थीटा। इसको हमने इस फॉर्म में लिखना है। इस फॉर्म में लिखने के लिए हमको एक आर चाहिए और एक थीटा चाहिए। ठीक है बेटा, तो देखो सबसे पहले इसको क्या करो, कंपेयर करो x प्लस आइटा वाई के साथ। तो x कितना हो गया वन एंड y कितना हो गया रूट थ्री। तो हमें पता है x कितना होगा r cos theta, पिछले पेज पे हमने किया था। देखो x कितना होता है r cos theta and y कितना होता है r sin theta. देखो r cos theta, तो इसको सोल्व करो, r cos theta is equal to one हो गया and r sine theta is equal to root three हो गया। ठीक है, समझ आ रहा है बेटा, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। R cos theta is equal to one हो गया and r sine theta is equal to root three हो गया। अब आर तो फाइंड करने का तरीका मैंने आपको बता दिया था, आर कैसे फाइंड होता है, फॉर्मूला क्या था आर का, square root of x square plus y square. बिल्कुल सिंपल है, square root of x square plus y square, x कितना है वन, वन का स्क्वायर वन ही होगा, वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर यानी कि थ्री, तो रूट फोर बन गया जी। रूट फोर कितना होता है टू, नेगेटिव में नहीं लेंगे क्योंकि आर एक डिस्टेंस है, distance can not be negative, तो आर की वैल्यू कितनी होगी टू, तो यहाँ पे पुट कर दो। तो कॉस थीटा कितना हो जाएगा one by two and sine theta कितना हो गया root three by two. R की वैल्यू आ गई। अब फाइंड करनी है हमने थीटा की वैल्यू। तो थीटा की वैल्यू कैसे फाइंड होगी, ये अलग अलग क्वाड्रेंट में अलग अलग होती है। तो देखो थीटा की वैल्यू फाइंड करने से पहले हम एक अल्फा की वैल्यू फाइंड करेंगे। अल्फा, अल्फा कितना होगा tan inverse y upon x का मैग्नीट्यूड। तो tan inverse y upon x, y कितना है रूट थ्री वन, एक्स कितना होगा वन, तो ये कितना बन गया टेन इनवर्स रूट थ्री। यहाँ पे मैग्नीट्यूड होता है, अगर ये अंदर नेगेटिव भी हो तो ये पॉजिटिव बन जाता है। तो टेन इनवर्स रूट थ्री कितना हो जाएगा, टेन कितने पे होता है रूट थ्री, पाई बाय थ्री पे, तो अल्फा की वैल्यू कितनी होगी पाई बाय थ्री। अब हमने फाइंड करनी है थीटा की वैल्यू। तो थीटा की वैल्यू अलग अलग क्वाड्रेंट में अलग अलग होती है एज कंपैरिजन टू अल्फा। तो जैसे मान लो पहले हम देखेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होगा, थीटा की वैल्यू अल्फ़ा ही होती है। अगर तो थीटा लाई करता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, अगर तो थीटा लाई करता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो थीटा की वैल्यू कितनी होगी, जितनी अल्फ़ा की वैल्यू आई है। अगर इस क्वेश्चन में थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, पाई बाय थ्री ही होगी। तो ये भी कैसे पता चलेगा कि इस क्वेश्चन में थीटा किस क्वाड्रेंट में लाई करता है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। पहले ये देख लो किस क्वाड्रेंट में थीटा की वैल्यू अल्फ़ा से कैसे फाइंड आउट करते हैं। अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो तो थीटा इज इक्वल अल्फ़ा, और अगर सेकंड क्वाड्रेंट में हो तो theta is equal to pi minus alpha. तो जितनी अल्फ़ा की वैल्यू आएगी उसको पाई में से माइनस कर दो तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होगा, थीटा इज इक्वल टू इसका minus, minus of pi minus alpha, या फिर लिख दो अल्फ़ा माइनस पाई। जितनी सेकंड क्वाड्रेंट में होगी उसका नेगेटिव, और फोर्थ में क्या है, जितनी फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगी उसका नेगेटिव, यानी कि theta is equal to minus of alpha, negative of alpha. तो ये आपको ध्यान में रखनी है बातें कि अगर थीटा फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो तो अल्फ़ा, सेकंड में हो तो पाई माइनस अल्फ़ा, थर्ड में हो तो alpha minus pi, and fourth में हो तो माइनस अल्फ़ा। तो अब पता कैसे चलेगा कि थीटा कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है, तो यहाँ से बिल्कुल इजी है। देखो यहाँ पे क्या है, ये क्वेश्चन में देखो एक्स क्या है, पॉजिटिव और नेगेटिव, पॉजिटिव। वाई क्या है, पॉजिटिव और नेगेटिव, पॉजिटिव। तो एक्स भी पॉजिटिव है, वाई भी पॉजिटिव है, तो कौन सा क्वाड्रेंट होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही एक्स और वाई पॉजिटिव होते हैं। देखो यहाँ पे क्या होता है, वाई एक्स पॉजिटिव, यहाँ पे वाई पॉजिटिव, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स भी पॉजिटिव वाई भी पॉजिटिव। सेकंड में क्या होगा, एक्स नेगेटिव वाई पॉजिटिव, तो नेगेटिव पॉजिटिव। अगर एक्स नेगेटिव होता वाई पॉजिटिव होता तो इस क्वाड्रेंट में आ जाता, एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव होता तो एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव, तो फोर्थ क्वाड्रेंट हो जाता, X positive and Y negative. और अगर दोनों नेगेटिव है तो थर्ड क्वाड्रेंट हो जाएगा। क्वाड्रेंट आपको पता चल गया कि कैसे पता करना है कौन सा है, और अगर क्वाड्रेंट पता चल गया तो अल्फ़ा की वैल्यू फाइंड करके उसमें से थीटा की वैल्यू कैसे फाइंड करनी है वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो इस क्वेश्चन में हमारा क्वाड्रेंट कौन सा था, ओनली फर्स्ट क्वाड्रेंट था। फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमने अल्फा की वैल्यू फाइंड कर ली तो थीटा की वैल्यू भी सेम ही होगी, theta is equal to alpha होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो क्या हो गया इस, इस क्वेश्चन में थीटा क्या हो गया, पाई बाय थ्री ही हो गया। तो अब हमने क्या करना है, लास्ट स्टेप Polar Representation में कैसे लिखना है। देखो बिल्कुल इजी है, ये हमारी Polar Representation होती है। मैंने आपको पहले ही बताया था z is equal to r cos theta plus iota sine theta. तो हमने r फाइंड कर लिया था, देखो r और थीटा फाइंड करना था हमने, ये दोनों फाइंड हो गए। r कितना हो गया टू, r यहाँ पे हमने फाइंड किया था r is equal to two, तो r is equal to, ये देखो मैंने आपको बताया था r और थीटा फाइंड करने दोनों। थीटा कितना हो गया पाई बाय थ्री, आर और थीटा फाइंड हो गया तो यहाँ पे पुट करना है सिर्फ। तो हमारा आंसर क्या हो गया, z is equal to r यानी कि two cos pi by three plus iota sine pi by three. तो इसको हमने ये वाले Complex Number को z is equal to one plus root three iota को हमने Polar Representation में लिख दिया है इसको ऐसे। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा कि Argand Plane में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे प्लॉट करते हैं किसी भी Complex Number को, और Polar Representation में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब आप क्वेश्चन खुद से सॉल्व कीजिए और नेक्स्ट वीडियो में आपको क्वेश्चन भी करवाऊंगा। Thank you and keep watching.